हेलो गाइस, मेरा नाम है sujal jaiswal और आप देख रहे हैं I love dogs. आपका स्वागत है आज की एक और नई इंटरेस्टिंग और एक्साइटिंग वीडियो में। गाइस, आज की इस वीडियो में हम saint Bernard से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में जानेंगे जो आपको पता होना चाहिए एक saint Bernard puppy लाने से पहले। तो अगर आप जानना चाहते हैं उन प्रॉब्लम्स के बारे में तो इस वीडियो को पूरा देखिए। और गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें इस चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए इस तरह के लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए। गाइस, सबसे पहले हम बात करते हैं जगह की। गाइस, क्योंकि आप भी जानते हैं saint Bernard एक बड़े आकार वाली डॉग ब्रीड है, तो इन्हें रहने के लिए भी काफ़ी बड़ी जगह की नीड होती है। ऐसे में अगर आपका घर छोटा है या आप अपार्टमेंट या फ्लैट्स में रहते हैं और saint Bernard लाने का सोच रहे हैं तो आपको काफ़ी मुश्किल आने वाली है। saint Bernard अगर आप लेना चाहते हैं तो अच्छा होगा अगर आपका घर बड़ा हो, saint Bernard के लिए पर्याप्त जगह हो घर में घूमने के लिए भी, और हो सके तो अगर आपके घर के पीछे अगर एक बैकयार्ड होगा तो काफ़ी अच्छा होगा आपके saint Bernard के लिए। क्योंकि अगर आप अपार्टमेंट में रहते हैं या छोटे फ्लैट्स में रहते हैं तो फैमिली मेम्बर्स को भी काफ़ी प्रॉब्लम आने वाली है और saint Bernard को भी काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। गाइस, saint Bernard एक बड़े बालों वाली ब्रीड है, इसीलिए इनकी केयर आपको बहुत करनी होगी, क्योंकि शेडी सीजन में तो इनका हेयर फॉल होगा ही, बाकी के दिनों में भी इनका हेयर फॉल काफ़ी होगा। तो इस बात का ध्यान आप जरूर रखना एक saint Bernard puppy लाने से पहले आपको एक्स्ट्रा ब्रशिंग करनी होगी और इसमें आपका अच्छा खासा खर्चा भी हो जाएगा, क्योंकि अगर आप ये काम खुद से करेंगे तो आपका काफ़ी टाइम ख़राब हो जाएगा। और आप ध्यान रखिए, अगर आप एक saint Bernard puppy लाना चाहते हैं तो आपको हेयर फॉल से कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। और अगर आपको डॉग्स के हेयर से प्रॉब्लम है या आपके फैमिली मेम्बर को किसी से इससे प्रॉब्लम है तो आपके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि saint Bernard का हेयर फॉल काफ़ी होता है। तो इस बात को आप ज़रूर से ध्यान रखिए एक saint Bernard puppy लाने से पहले। गाइस, saint Bernard में लेग बेंडिंग की प्रॉब्लम काफ़ी आती है, क्योंकि आजकल सभी घरों में टाइल्स लगे हुए हैं और टाइल्स के फ्लोर पर किसी भी डॉग को चलने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है। और आप जानते हैं saint Bernard एक बड़े आकार वाली डॉग ब्रीड है, तो इनका सारा वेट इनकी नीज़ पर होता है और ये टाइल्स पर अच्छे से चल नहीं पाते हैं। ऐसे में इनकी नीज़ पर ज़्यादा वेट आता है, जिसके कारण इनकी नीज़ वहाँ से बेंड होने लगती है। वैसे ये इतनी मेजर प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अगर आप अपने डॉग को अच्छी वॉक कराते हैं, एक्सरसाइज कराते हैं, तो इस प्रॉब्लम से आप अपने डॉग को बचा सकते हैं। लेकिन फिर भी saint Bernard में लेग बेंडिंग की प्रॉब्लम होती है। गाइस, जैसा कि मैंने आपको बताया था, saint Bernard का हेयर फॉल काफ़ी होता है क्योंकि इनके बाल बहुत बड़े होते हैं। लेकिन इससे भी बड़ी प्रॉब्लम एक ये है, अगर इन्हें कभी भी स्किन से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो जाती है तो आपको बहुत दिनों तक पता ही नहीं चलेगा कि हमारे डॉग को कुछ प्रॉब्लम हो गई है। जब तक वह प्रॉब्लम थोड़ी बड़ी नहीं हो जाती है, डॉग बार बार उस जगह को लीक नहीं करता है, तब तक हमें उस बात का पता ही नहीं चलता है। इसलिए आपको इनकी ब्रशिंग तो डेली ही करनी पड़ेगी, ताकि अगर कुछ ऐसी प्रॉब्लम होती है तो आपको टाइम पर पता लग जाए। गाइस, saint Bernard के सामने अगर सबसे बड़ी कोई प्रॉब्लम है तो वो है वेदर, क्योंकि आप भी जानते हैं कि इसका ओरिजिन स्विट्ज़रलैंड से है और ये -40 टू -50 डिग्री सेल्सियस तक आराम से रह लेते हैं। लेकिन जब आप इस डॉग को मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, महाराष्ट्र ऐसी जगह पर लेकर आते हैं जहां पर गर्मियों में टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस से 45 डिग्री सेल्सियस तक आराम से पहुंच जाता है, इस टेम्परेचर में आप इन डॉग्स की केयर किस तरह से करेंगे? आप एक बार खुद सोचिए, जो डॉग ब्रीड स्विट्ज़रलैंड में आराम से -40 टू -50 डिग्री सेल्सियस में रह लेती है, वो गर्मियों में सर्वाइव कैसे करेगी? अगर आप बिना सोचे समझे एक saint Bernard लेकर आएंगे तो आपको भी ये प्रॉब्लम होने वाली है। लेकिन हाँ, अगर आप कश्मीर के इलाके में रहते हैं, उत्तराखंड से हैं, तो आप saint Bernard ले सकते हैं, क्योंकि गर्मियों में भी वहाँ पर इतना टेम्परेचर नहीं जाता है। तो इस बात का ध्यान आप जरूर रखिए एक saint Bernard लाने से पहले। गाइस, saint Bernard से रिलेटेड यही कुछ प्रॉब्लम्स थी जो आपको मैंने आज की इस वीडियो में बता दी है। लेकिन फिर भी अगर आपको saint Bernard के बारे में और जानकारी चाहिए तो आप मेरी इस वीडियो को देख सकते हैं। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा और ऊपर आई बटन पर क्लिक कर कर भी आप इसे देख सकते हैं। गाइस, क्योंकि ये ज़रूरी होता है किसी भी डॉग ब्रीड को लाने से पहले हम उसके प्रोज और कॉन्स दोनों को अगर हम समझ लेंगे तो उसकी केयर करने में हमें काफ़ी आसानी हो जाएगी। इसीलिए जब भी आप कोई डॉग लें तो उसके दोनों पहलुओं को देखें, क्या हम इसकी केयर कर पाएंगे या हम इसकी केयर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आप शो ऑफ के चक्कर में किसी एक डॉग की ज़िंदगी को नहीं बिगाड़ सकते हैं। तो इस बात का ध्यान आप ज़रूर रखिएगा। गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।